हेलो माय डियर स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप लोग? इससे पहले वाले वीडियो में मैंने आपसे डिस्कस किया था चैप्टर सर्कल में सर्कल से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट टर्म्स। आज के इस वीडियो में मैं आपसे डिस्कस करूंगा आपके NCERT text book में दी गई एक इंपॉर्टेंट थ्योरम और उस थ्योरम को हम प्रूव करेंगे। देखिए, सबसे पहले हम ये जानते हैं कि वो थ्योरम है क्या। इस थ्योरम में आपसे ये कहा गया है कि अगर किसी सर्कल की कोई टेंजेंट होती है तो वो टेंजेंट, उस सर्कल की टेंजेंट उस सर्कल की उस रेडियस से परपेंडिकुलर होगी जो रेडियस इस टेंजेंट के और सर्कल के पॉइंट ऑफ कांटेक्ट को टच करती हो, वहां से पास होती हो। इस डायग्राम में एक सर्कल है जिसका सेंटर है O और एक टेंजेंट है और एक पॉइंट ऑफ कांटेक्ट है P। तो हम ये देखते हैं कि ये जो रेडियस OP है इस टेंजेंट को पॉइंट ऑफ कांटेक्ट P पे टच करती है। तो हमें ये प्रूव करना है कि ये जो एंगल है ये 90 डिग्री है। देखिए, सबसे पहले इस थ्योरम के प्रूफ को मैं कॉन्सेप्चुअली डिस्कस करता हूं। तो चलिए शुरू करते हैं। हम लिखेंगे गिवन अ सर्कल। देखो हमें क्या क्या दिया हुआ है, एक सर्कल दिया हुआ है जिसका सेंटर है O और एक टेंजेंट दी हुई है, टेंजेंट XY, और इसमें P है पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट। और हमें क्या प्रूव करना है? हमें प्रूव करना है कि लाइन सेगमेंट OP मतलब radius OP is perpendicular to the line segment XY मतलब टेंजेंट XY। तो चलिए प्रूफ शुरू करते हैं। देखिए प्रूफ को कैसे लिखना है हम ये बाद में देखेंगे, पहले इस प्रूफ को मैं कॉन्सेप्चुअली डिस्कस कर लेता हूं। हम कंसिडर करेंगे एक पॉइंट Q जो इस पॉइंट P के अलावा है। उसके बाद मैं O और Q को ज्वाइन करता हूं। अब हम ये देखते हैं कि ये जो पॉइंट Q है वो इस सर्कल से बाहर है, वो अंदर तो हो ही नहीं सकता। क्यों? क्योंकि ये जो लाइन सेगमेंट XY है ये इस सर्कल पे टेंजेंट है, कोई सीकेंट नहीं है जो सर्कल के अंदर से पास होती है और पॉइंट Q अंदर होने के चांसेस होते हैं। नहीं नहीं, ये एक टेंजेंट है। टेंजेंट का मतलब है कि ये जो लाइन सेगमेंट है या जो लाइन है वो इस सर्कल को सिर्फ और सिर्फ एक ही पॉइंट पे सिर्फ टच करती है। तो इसका मतलब इस पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट P के अलावा जितने भी पॉइंट्स होंगे इस लाइन पे या लाइन सेगमेंट पे, वो सब के सब इस सर्कल से बाहर होंगे। अब चूंकि ये पॉइंट Q इस सर्कल से बाहर है, इसका मतलब ये जो OQ है, अगर मैं ये पॉइंट कंसिडर करूं OM, तो ये जो लाइन सेगमेंट OQ है वो OM से बड़ी है, और OM किसके इक्वल है? OM इक्वल है OP के। तो अगर लाइन सेगमेंट OQ OM से बड़ी है, इसका मतलब ये लाइन सेगमेंट OQ OP से भी बड़ी है ऑब्वियसली। तो इसका मतलब ये हुआ कि पॉइंट Q चाहे मैं यहां लूं, यहां लूं, इधर लूं, उधर लूं, इधर लूं, दाएं लूं, बाजू लूं, आगे आजू लूं, कहीं भी लूं, ये जो OQ जो लाइन सेगमेंट बनेगी वो हमेशा OP से बड़ी ही होगी। अब देखिए एक कॉन्सेप्ट है कि एक गिवन पॉइंट, मान लो इस पॉइंट को नाम दे देते हैं हम P का, और ये लाइन है L। इस पॉइंट P से मैं इस लाइन से डिस्टेंस फाइंड करूं तो कई तरीके से फाइंड कर सकता हूं। देखिए मैं ये दो ज्वाइन कर लेता हूं, किसी इस लाइन के ऊपर किसी पॉइंट S से मैंने ज्वाइन कर लिया, PS एक डिस्टेंस है, ऐसे मैं कह सकता हूं ये PMB एक डिस्टेंस है, PNB डिस्टेंस है, ये बहुत सारी डिस्टेंसेस है इस पॉइंट की इस लाइन के ऊपर से, बट एक डिस्टेंस सबसे छोटी होगी।
PL, आप देखोगे ये जो PL distance है इन सबसे छोटी है, और आप देखोगे जो सबसे छोटी डिस्टेंस है वो परपेंडिकुलर है इस लाइन पे। ठीक इसी तरह से हम इस डायग्राम को कंसिडर करते हैं। यहाँ पे बहुत सारी डिस्टेंसेस बनाई जा सकती है, O Q, O M, O L, O N, O S, O X, O Y, लेकिन वो सारी डिस्टेंसेस हमेशा OP से बड़ी होगी। मतलब OP क्या है? Shortest distance. अब चूंकि OP shortest distance है, इसका मतलब ये जो लाइन सेगमेंट OP है वो इस लाइन सेगमेंट XY पे परपेंडिकुलर होगी। अब सवाल ये उठता है कि हम इसे लिखेंगे कैसे, तो मैं आपको बताता हूं। हम लिखेंगे take a point Q on XY other than P and join OQ। तो ठीक है जी, हमने पॉइंट Q consider कर लिया अदर देन P और O और Q को ज्वाइन कर दिया। इसके बाद the point Q must lie outside the circle. यह हमने डिस्कस किया था कि पॉइंट Q हमेशा सर्कल के बाहर लाई करेगा। इसका मतलब OQ is greater than OP। ये देखिए OQ OP से बड़ा है, ठीक है। This will happen for every point on the line XY। ये देखिए हर पॉइंट के लिए ये रिलेशन ट्रू है। तो हम लिखेंगे OP is the shortest distance of all the distances of the point O to the points of XY। मतलब ये जो OP है, ये सारी डिस्टेंसेस जो आएगी इन सबसे छोटी डिस्टेंस है। इसका मतलब OP is perpendicular to XY, मतलब OP XY पे परपेंडिकुलर है और ये जो एंगल OPQ है ये 90 डिग्री है। तो जो हम चाहते थे हमने प्रूव किया।